कि स्वालेकुम नादरीन घुन्टे पिर्दे के पेज में इस वक्त हम बात करेंगे सिंधा आइपोर्ट में आज एक बहुत बड़ा फैसला आया है बंद्यात इलेक्शन के वाले से कि बहुत सारे लोग जो है वो इस फैसले का इंजार करते के बंद्यात इलेक्शन होंगे के नहीं होंगे तो इस फैसले पे इस वक्त जो है सबसे बड़ा फैसला आया है कि बंद्यात इलेक्शन की जो द्रफास्ति उसको मुस्तरत कर दीगए अब जो है वो बंद्यात इलेक् आज जो सुबा फैसला है कि बल्दियाती इलेक्शन अपने वक्त भी होंगे। आप इस वहन से क्या समझते हैं। जिमल को बल्दियाती इलेक्शन कमिशन के पास त्यारी नहीं भूरी नहीं वूरी लिस्टे नहीं है। बहुत से दलाइल के साथ ये इस्तदा की गई थी कि उन जो बल्दियाती इंतखाबात है उसको इलतवा में डाला जाएं ताहम जो है वो सिंध हाई कोड ने ये कहा है कि बल्दियाती इंतखाबात वक्त पर होंगे और तमाम दर्खासते मुस्तरत करती है इसका तफसीली फैस के मकर आया है वो ठोज गुणज वपर नहीं है अभी तक जो है और इतना बडा काम कैसे होगा वक्त पर और ये डाई करू अफराद तो ये बेल्म नहीं है कि कौन सी यूसी है कौन सा और है इसी तरह जो हलगाबंद्यां हैं, बल्दियाती इस हوाले से भी उन्होंने तहफूसात का इजार किया था और उनका ये एका शैना था कि बल्दियाती निने इन्तखाबाथ को रोका जाएं उन्होंने इस जिन में नौाजशरीफ केस, उस हוाले से भी कुछ दलायल दिये थे जब तक पूरे नहीं हुए तो अनठावाद नहीं करा जा सकते थे इसी तरह आज तरीक निसाल के यह वकील हैं चौधरी, आसेफ जिस पेजिए हैं उनका ये कहिए था था कि सू्प्रीम कोड ने बढ़ दियाती उडारके को खुद्मुटर मुखतार बनाने का शाहिव मुखामी पकार के चूलरण ब Пос une ficar fulfillment बनाने का रही है और कि छे कम 생िया लाए अधारे हैं उनके अलैक्स से फरंट जारी काड़ी का हो कम है ये कम्जोर तरीन बल जाती हुकूमत होगी याद रहें कि जो जमाते इसलामी के बकी हैं वो भी चौदरी आसिफी हैं एलेक्शन कमीशन के बाद उसके बाद दलाय चुरू है तो एलेक्शन कमीशन का ये कहना था कि जो आपने इंतखाबी वोटर लिस्टों के हुआले से जो बाते आ रही हैं और दीगर चीज़ आ रही हैं तो सारी इलेक्शन कमीशन की नहीं होती कुछ गलत मालूमात का अंदराज होता है जिसके बाइस कुछ खामिया रह जाती है जिनको दूर करने के लिए हम काम कर रहे हैं और जो वोटर लिस्ट की गेरत्मी लिस्ट है वो आम इंतखाबाद 23 के लिए जारी की जा रही है बल्दियाती इंतखाबाद की वोटर लिस्ट तो हमने मुझमित कर दी है और किसी गोगर कोई अतराज है इस होाले से तो वो अतराज कर सकता है उनकों पर ये भी कहना था कि जो बल्दियाती हलका बंदी है वो एलیک्शन कमीशन के जिमेदारी है वो हमने करा दी है जिस्टिस जूनेद गफौर ने से ये कहना था कि थर्फास गुजार किना था ये बलतियारी जो हलकावन्द्ध है उस पे बेदापतगीया है और ये बरुस्त तरीक़े से नहीं हुई हैं तो उनके ये कहना था कि कोई भी वोटर हलका बंदियों को चालेंज कर सकता है हमने पूरे सिंध में हलका बंदिया की हैं सिर्फ दो फीसाद हमारे पास अतराजादा हैं और कुछ दरखासे हमने निम्टा दी है, कुछ दरखासे जिरे समाथ हैं, कुछ में हमने तब्यासिया की हैं पांच सियासी जमातों ने बल्ड़यात इन्तावाद रोखने के लिए जो है, अधालत में जो है, वो दरखासे दायर की थी और एलेक्शन कमीशन ने तमाम स्टिक होल्डर्स के जितने भी नमाइन दे थे उनके बात बल्दियात इंतखवात की तारीख मुखरर की थी इस हवाले से जो सिंध हकूमत के अतराजात हैं उनका यह कहना था हमने वो भी माने हैं और किसी भी पार्टी का विद्वार ऐसा नहीं आया जिसने हमको यह कहा हूँ कि हमारे सारे हुकुक सल्प कर लिये गए हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से जब यह दलायल में मुकमिल हुए तो उसके बाद आदालत ने जो है यह जो फैसला था वो सुना दिया है कि जो सिंध में सिंध हाई गोर्ट ने जो अपना फैसला सुनाया है और उसमें यह कहा है कि जो बल्दियाती इंतखाबाद से रोकने दे मुतालिख जो जितनी भी दरखासे थी वो मसरत कर दी है अचा इसमें ताज़ा अपडेट यह हुई है कि एमक्वें के जो डॉक्टर फरो नसीम है उन्होंने यह कहा है कि वो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट पे जाएंगे और वो अभी रुकेंगे नहीं क्योंकि इस तरह अगर एलेक्शन हुए है तो ना लॉकल बॉडिस किसी काम की होंगी ना जो बल्दियाती इन अंतखावात के नतीजे में जो बल्दियाती हुकूमत बनेगी वो इस खाबिल होगी कि वो अवाम के मसाहिल कर सके तो यह आज का सिंध के हवाले से बहुत बड़ा जिसिजन है अजर सिंध हाई गोर्ट ने और सिंध की सबसे आला अदालत ने यह फैसा दे दिया है कि अब बल्दियाती इलेक्शन होंगे और जो बल्दियाती इलेक्शन की त्यावी को साथ मैदान में वो यखनी तोर पे उनको बेस्ट रफलाग है लेकिन जो यह समझने ते के अलेक्शन नहीं होंगे उनके लिए बिए बिए भुरी ख़़़ा है कौशन जिना दिना मारे सीनियर रेपोर्टर फारुट समी की आपने बात चुनी और बल्दियाती इलेक्शन के वाद से मैं एक वर बात करूँ क्योंगे मेरी मुफ़लिउ जो बल्दियाती इलेक्शन लडने वादे उमयद्वार थे प्भी हो पर बीडियिक्शन को प्राल एक दिन में रहिजोंगे एक दिन में अगर बदाएफ है पुरी जो मौन रिक्षिन करे करें लोगं कि अम्धा देतं को से अवन के विभी होगे, बद्धियाफि अफूसे स पर दान बहुत पर है पर सिन्दुकमत का अपना लायमल है, पहले वो इवरान कान साथ वह वह करते थे, जो सिन्दुकमत आगे क्या उनको बद्याती जितने जितने जीतने में वह नाजा है। प्रवाले को इक्तियार देते के नहीं कि हमने देखा कि सिंद्ध हुक्मत जिसकी भी जैसे भी जीटता है उसके बाद उसके इक्तियारात के वन से बाद बड़ी बहुत ज्यादा हो जाती है पिछली दफ़ा हमने देखा जो वसी वक्ता साथ थे तब भी यह है बंजात इलेक जीतने के बाद अग्तियारा जयती है अगर किंज इनक्युं वे इक्तियारात चाहती ठीजि और दूसरे जाएंभ के हैं जुआ फैसले कर ने इजर्थ संद में इस वक्त Ab Mansion में अगर अगर फैसले सबक्त होगी जो भी अपडेट होगी हमारा हमें हमारे पास बढ़ जाते एलेक्शन के हम आप नाजरीन तक पहुचाते रहेंगे